हम लाते हैं टॉप न्यूज़, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
नाज़रीन, Jis Ki Lathi Us Ki Bhains, यही हमारा आज का मौजू है। आप शायद हैरान हो गए होंगे, मगर पाकिस्तान में आजकल यही कुछ हो रहा है। आज सातवां रोज़ है कि जुड़वा शहर इस्लामाबाद के लाखों शहरियों को फ़क़त पंद्रह सौ मुज़ाहिरीन ने यरगमाल बनाया हुआ है। लब्बैक पाकिस्तान के मुज़ाहिरीन इस्लामाबाद और रावलपिंडी को मिलाने वाली शाहराह फैज़ाबाद इंटरचेंज पर धरना दिए बैठे हैं, जिसके नतीजे में लाखों लोगों की आमदोरफ्त शदीद मुतासर हुई है। लेकिन फ़िलहाल हुकूमत किसी भी किस्म के क्रैकडाउन के लिए तैयार नज़र नहीं आती। दूसरी तरफ कराची में इल्ज़ामात लग रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट सियासी करी है। ताहम कल ही DG rangers major general Saeed Ahmed ने इन इल्ज़ामात को सख्ती से तरदीद कर दी। अलमिया ये है कि रेंजर्स को इस तरह के इख्तियारात नाजरीन सियासतदानों ने खुद ही दिए थे। कराची में रेंजर्स को पुलिस के इजाफी इख्तियारात दिए गए। पंजाब में रेंजर्स को सत्रह ज़िलों में इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत दिए गए। फाटा में फ़ौज है, बलूचिस्तान में एफ सी है। यहाँ तक कि इस्लामाबाद की कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी ने भी मरगल पर होने वाली गैर तामीरी जो गैर कानूनी तामीरात थी उनको रोकने के लिए रेंजर्स की मदद मांग ली है। तो फिर सियासतदानों को गिला किन चीज़ों पे है और उनका गिला कितना जायज़ है? क्या सियासतदानों ने अपनी नाअहली की वजह से जमहूरी सिमत ख़ुद कम करने की कोशिश नहीं की या ख़ुद कम नहीं? तो यही हम पूछेंगे। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ के अंदर मौजूद हैं ज़ियाउद्दीन साहब, जो पचास पिछले पचास साल से जर्नलिज़म कर रहे हैं, एडिटर रह चुके हैं एक्सप्रेस ट्रिब्यून के और आज टीवी पे भी प्रोग्राम करते रहे हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी मिफ्ताह इस्माइल साहब। कराची से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तर्जुमानी करेंगी deputy speaker Sindh assembly Shehla Raza साहिबा और एम क्यू एम से हमें जल्द ज्वाइन कर पाकिस्तान से बल्कि हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर रहनुमा रऊफ़ सिद्दीकी साहब। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। ज़िया साहब, सबसे पहले आपसे शुरू करती हूँ, चूँकि आपको चार दिन से आप अपने घर के अंदर यरगमाल बन के बैठे रहे, बाहर नहीं निकल सकते, तो ये क्या हम समझें कि हुकूमत कमज़ोर हो गई है कि जो मुज़ाहिरीन हैं वो बहुत ताकतवर हैं?
मुनीज़े, मेरा कोई मसला इतना बड़ा नहीं है, मैं चूँकि घर से काम करता हूँ, लेकिन जो अस्पताल वगैरह के एक्सेस के लिए परेशान रहते हैं उनको बड़ा उनकी बड़ी परेशानी है।
हम्म।
जो नौकरियां जो नौकरियां करते हैं वो उनको परेशानी है, और बच्चे जो स्कूल जाते हैं उनको परेशानी है, और ये पिछले एक तकरीबन एक हफ्ते से हो रहा है।
एक बच्चा भी जाँ बहक हो गया इस जी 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 जी
जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि हुकूमत ने अभी तक इस पर कोई यानी फर्म एक्शन क्यों नहीं लिया, लगती है हुकूमत की, लेकिन जिस सब यानी इशू पे वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो इतना सेंसिटिव है कि मेरा जहाँ तक ख्याल है कि अगर ये इन्होंने हुकूमत ने यानी स्ट्रांग आर्म मेथड इस्तेमाल नहीं किया तो that is sensible.
आप समझते हैं।
जी।
मिफ्ताह साहब, अब आऊँगी, क्या आप मॉडल टाउन इंसिडेंट के बाद सहमे बैठे हैं, शायद इसीलिए आप कोई कदम नहीं उठा रहे, या कि कुछ खबरें भी आती रहीं कि जो इस वक्त मुजाहिरीन हैं उनके पास असला भी है, खून खराबा भी हो सकता
जी, ये ख़बरें तो हैं एकदम तस्दीक शुदा कि वो मुसल्ला हैं और हम ऑब्वियसली बिल्कुल अवॉइड करना चाह रहे हैं कि कोई भी जानो माल का नुकसान ना हो।
हाँ।
आ, ये बात सच्ची बात यह है कि मुझे ये बात समझ में नहीं आ रही कि किस चीज़ का प्रोटेस्ट है। पाकिस्तान के अंदर कौन है जो ख़त्म नबूवत के ऊपर नहीं मानता, कौन मुसलमान मानता? और कोई मतलब कोई अगर आप वो भी ले लें, देवबंदी, बरेलवी, शिया, सुन्नी, मतलब एक सब सब लोग इस बात पे तो मुत्तफ़िक हैं। और मतलब तो तो इसमें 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 ये मुझे और मुझे बड़ी अजीब सी बात लग रही है कि इसमें हम सात दिन से बैठे हैं, आ, वो एक बिल के बाद वो बात करते हैं, असम्बली की सब पार्टियों ने I think negligence हो गई, गलती हो गई, इस जैसे पता चली उसी वक्त हमने इसको माजरत भी कर ली, उसी वक्त उसको सद्दे बाब भी कर दिया और ओरिजिनल बात हो गई।
बिल्कुल है, इसमें कोई शक नहीं, उसके ऊपर माजरत भी हो गई, मा, मामला ख़त्म हो गया। मगर अब अब मुज़ाकरात कहाँ पहुँचे?
तो और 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 ये बात भी तय और ये बात भी तय हो गई में कोई कोई खुदा न खास्ता कोई कोई साजिश नहीं थी या कोई चेंज करने का इरादा नहीं था, एक गलती हो गई और सारी पार्टियों से ये गलती हो गई और सब सब लोगों से हो गई, लेकिन हमने फ़ौरन इसको दुरुस्त कर लिया।
जी जी जी
आ, अब इसके बाद इस किस्म की सियासत करना सेंसिटिव इशू पे मेरे ख्याल से समझ में नहीं आता। हमने अब भी इनसे रिक्वेस्ट करी है, अपील करी है कि खुदारा देखें इस ऐसे इशू पे हम कोई स्ट्रॉन्ग आर्म नहीं करना चाहते सियासत।
सियासत नहीं करना चाहते, बात सही है, मगर अब आप क्या करेंगे? वो तो उठने को तैयार नहीं है, वो तो कहते हैं हम और लोग ला रहे हैं।
देखिए, पाकिस्तान की आवाम जानती है कि ये इशू जो है पाकिस्तान के अंदर ये सेटल्ड इशू है उन्नीस सौ सत्तर की दहाई से, और इसीलिए ये पंद्रह सौ लोग नहीं जा सके, जितनी भी बातें कर लें इससे ज़्यादा लोग नहीं जा सके। और ये कोई मतलब कोई मतलब ये कोई हुजूम बड़ा नहीं है।
ठीक है जी,
और इस्लामाबाद रावलपिंडी की जो पॉपुलेशन है, मतलब अगर आप सच्ची बात है कि छोटा सा एक तमाशा भी कर लें तो हज़ार पंद्रह आते हैं।
करेंगे क्या आप
आ, मेरे ख्याल से देखें, आई वी आई हम पूरी कोशिश ये कर रहे हैं कि ये हमारी बातचीत से और रिलीजियस अफेयर्स के मिनिस्टर बात कर रहे हैं, मामला हल हो जाए।
इससे मामला हल हो जाए, और अगर नहीं होता तो?
तो फिर देखेंगे, लेकिन उम्मीद करें आप।
फिर देखेंगे। शहला रज़ा साहिबा, आपकी जो पार्टी है, हमने देखा है एक रोशन ख्याल, मगर लब्बैक पाकिस्तान में हमने देखा है कि एक नया ट्रेंड शुरू हुआ जिसके अंदर जो एक्सट्रीमिस्ट पार्टीज़ हैं उनको जगह दी गई, जो बाई इलेक्शन हुए लाहौर के अंदर, पेशावर में, उसके बाद एक बहुत बड़ा मुजाहरा हुआ, हुकूमत भी बेबस। आपका क्या ख्याल है कि जो अलायंसेस होंगे इस इलेक्शन के अंदर, क्या उसके अंदर ये शामिल होंगे, उनको होना चाहिए? हुकूमत का जो रवैया है वो ठीक है?
देखिए, बात यह है कि जब काम हो रहा होता है तो उसमें गलतियां भी होती हैं और जो कुछ नहीं करते उनसे गलतियां नहीं, और यकीनन के कुछ गलतियां ऐसी होती हैं जिसमें इंटेंशन नहीं होती, हो जाती हैं, और जब उनको उनकी तरफ निशानदेही की गई तो गलत भी था, तो एक प्रेशर आया और वो सब चीज़ ख़त्म हो गई। और वो डिक्लेरेशन जो था जिसको चेंज करने की कोशिश की गई थी वो अपने ओरिजिनल फॉर्म में आ गया।
जी। जी।
लेकिन यहाँ पे तो इस सारे मामले में मैं ये कहती हूँ कि नैरेटिव ही चेंज कर दिया गया।
हम्म हम्म
मतलब ख़त्म नबूवत की डिक्लेरेशन में तब्दीली नामंजूर के बजाय कहा ख़त्म नबूवत पे हमला नामंजूर।
हम्म
तो ये एक बड़ी अजीब सी बात हो गई। दीवारें देखें पूरे कराची की, उसमें ख़त्म नबूवत पे हमला नामंजूर।
हम्म
तो ये एक अजीब सा एक मसला आ गया है कि जहाँ पर हम देखें कि एक फ़ौरन एक ग्रुप जो है वो दीवारें काली कर देता है, अगला बैठ जाता है।
मगर मगर चूंकि आप सारे यहाँ पे पार्लियामेंटेरियन साहब भी हैं, इनको कितनी स्पेस देनी चाहिए? अब सात दिन से दोनों शहर यरगमाल बने हुए हैं, उनको आप कितनी स्पेस देंगे? नर्सेस को तो आप स्पेस नहीं दे रहे ना, पैरामेडिक्स को तो आप स्पेस नहीं दे रहे, टीचर्स को नहीं दे रहे, वो ये काम नहीं कर सकते, इनको क्यों मिलती है स्पेस?
देखिए मैं मैं हाँ मैं देखें, इसलिए स्पेस मिल जाती है कि जब हम किसी भी चीज़ में रिलीजन का इस्तेमाल करेंगे और उसको उसमें डाल देंगे तो ये हो जाएंगे।
जी।
ये एक, और अगर कोई भी तरीक़ा है तो अपनी बात पे अड़ के धरना दे के वो बात मनवा लेना ये कोई सही तरीक़ा नहीं है। मैंने क्योंकि हमारी गवर्नमेंट थी और हम अगेंस्ट the terrorism Muniza बहुत ऑपरेशन राय रास्त कर रहे थे और बहुत कामयाबी से हमने सत्रह कराई थी।
ठीक। जी। जी।
तो बलूचिस्तान में जब बार बार दो दफ़ा ये रिएक्शन आया कि हज़ारा बिरादरी पर जो है वो हुए और 114 और 126 लोग जो थे वो शहीद हुए, तो उस वक्त क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा हज़ारा से जाके मिली, उन्होंने बरसी में भी मुझे ही बुलाया था, तो उन्होंने कहा जी हम तो गम से निढाल थे, हमारे साथ गेम कर दिया गया कि जी हुकूमत गिराई जाए, हुकूमत गिराई जाए।
जी। जी जी जी।
और मैंने उनसे यही सवाल किया था कि धमाके तो अब भी हो रहे हैं और और फिर हमने देखा कि इतना खून रेज, इतना, एक मिनट मुनीज़े एक बात मैं पूरी, पूरी कर लूं।
नहीं, आपका आपका आप इस तरफ इशारा कर रही हैं, आप इस तरफ इशारा कर रही हैं कि उनको इस्तेमाल किया गया था, शिया हजारों को इस्तेमाल किया गया था कि वो गम से।
हजारों की हजारों की अपनी ख्वाहिश, हजारों की अपनी ख्वाहिश नहीं थी ये। उन्होंने हमसे कहा कि हम इतने, हमारे सामने तो लाशें रखी थी, और फिर देखें कि वो काम उस वक्त क्यों नहीं किया जब केपी में बच्चों को शहीद किया गया कि भाई ये हुकूमत भी हटाओ। तो यहाँ पे कुछ चल रहा होता है कभी ना कभी कुछ।
अच्छा अच्छा, अब आप कह रही हैं कि यहाँ शहला रजा साहिबा, अब let me interject, Rauf Siddiqui साहब भी बैठे हुए हैं।
तो ये मैं समझती हूँ कि
शहला रजा साहिबा कहती हैं एंड she points out कि जी यहाँ पे कुछ चल रहा है, और उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया शिया हजारास का, और इसमें कोई शक नहीं कि उन्होंने ये मुतालबा किया था कि हुकूमत को चले जाना चाहिए, मगर हैरत की बात तो ये है रऊफ सिद्दीकी साहब कि वहाँ पे एफसी जो है वो कंट्रोल में है, तो फिर हुकूमत तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तो वहाँ पे इतना इन्फ्लुएंस था नहीं। तो सर आप भी होम मिनिस्टर रह चुके हैं, क्या आपकी सियासतदानों की सही स्ट्रैटेजी रही है कि पुलिस को आपने इख्तियारात दिए नहीं और आपने बाकी जितनी कुव्वतें उनको आपने ज़्यादा स्ट्रेंथन किया?
देखिए, पहली बात यह है कि जब भी दीनी एतबार से मामलात सामने आते हैं तो वो बहुत ही हसास नौइयत के हो जाते हैं और उसके असरात बहुत दूर तक जाते हैं तक जाते हैं और बड़े ख़तरनाक हद तक मुड़ जाते हैं।
जी।
उसके लिए ज़रूरी होता है कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट, पॉलिटिकल जो लोग हैं या पॉलिटिकल हुकूमत है या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी की हाई अप जो है वो इंटरवीन करे और बात करे और बताए, उनको कायल करे। और अगर और मेरे ख़्याल में अगर आप उनको एज it is छोड़ देंगे तो ये साइज़ बढ़ता जाएगा, गलत और बढ़ती चली जाएंगी। बहरहाल एक बहुत बड़ा ब्लंडर हो, एक बहुत ए,
आपके लिहाज, अच्छा, आप आप समझ रहे हैं कि ये गलत फहमी है?
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि गलत फहमियाँ बढ़ती चली जाती है, अफवाहें बढ़ती चली जाती है अगर एड्रेस ना किया जाए।
अच्छा ठीक,
ये एक बहुत बड़ा ब्लंडर था जो हुकूमत से हुआ और हुकूमत ने उसके ऊपर सॉरी भी कर लिया और ये बहुत अच्छी बात है। उलमाए कराम को बीच में डालकर इसको सॉर्ट आउट करना चाहिए, उनको बताना चाहिए कि रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप भी उतनी मोहब्बत करते हैं जितनी हम करते हैं।
अच्छा।
रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए
सर वो उन्होंने किया है, जहां तक हमारी इत्तलात है वो उन्होंने किया है, मगर अच्छा ज़िया साहब दूसरी की तरफ अगर हम देख लें, चूँकि शहला रज़ा साहिबा ने कहा है कि जी लब्बैक पाकिस्तान, उन्होंने इशारा दिया है कि जी शायद उन्होंने शिया हज़ारों का एग्जाम्पल दिया।
तो बहुत अच्छी बात है।
तो दूसरी तरफ हमने देखा है कि कराची में क्या हुआ पीएसपी और एमक्यूएम के हवाले से, तो आप तो हिस्ट्री देखते रहे हैं कराची की, तो आप क्या समझते हैं कि वाकई में चूँकि इसकी तरदीद कर दी है रेंजर्स ने, कहा है कि जी हम इसके पीछे नहीं थे, झूठ बोल रहे हैं जो मुस्तफ़ा कमाल साहब।
The very fact के ranger chief had to come and say कि भी हमारा हाथ नहीं है। के बगैर, यूनाइटेड एमक्यूएम के बगैर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कराची को कंट्रोल नहीं कर सकती। एंड कराची पा, पाकिस्तान का इस्टेब्लिशमेंट ये नहीं चाहता कि वहाँ कोई पॉलिटिकल पार्टी कराची को कराची में सीट जीते। वो चाहते हैं कि एमक्यूएम जीते सीटें और एमक्यूएम को और करते आ रहे हैं। मैं ये तीसरी दफ़ा है जो इनका झगड़ा हुआ है अल्ताफ़ हुसैन से, और जब भी इनका झगड़ा होता है तो पहले कोशिश ये करते हैं कि मैंने अल्ताफ़ करते हैं, उसके बाद फिर उसके साथ अरेंजमेंट भी कर लेते हैं। मैंने I would not put it beyond them. आज जो है ना अल्ताफ़ या अल्ताफ़ के अराउंड यानी उनके पसंद के कुछ लोगों को मिलाकर ये फिर एम क्यू एम को रिवाइव करेंगे।
मगर मेरा ख्याल है इस वक्त रिवाइवल की जो बात हुई थी तो मुशर्रफ साहब की बात ज़्यादा हो रही थी। मिफ्ताह साहब, would you like to say something जो हुआ है?
I think Musharraf साहब जब लास्ट टाइम पाकिस्तान तशरीफ़ लाए थे, मेरे ख्याल से डेढ़ सौ लोग लेने गए थे, तो मुशर्रफ साहब तो लब्बैक पाकिस्तान से भी कम पॉपुलर हैं।
हम्म
और कराची में अगर डेढ़ सौ लोग लेने जाएं एयरपोर्ट पे तो मेरे ख्याल से कुछ थोड़ी सी, मेरे ख्याल से मुशर्रफ साहब is has been in politics, वो उनकी उनकी सियासत ख़त्म हो चुकी है, उनको शायद ये नहीं पता है लेकिन बाकी पाकिस्तानियों को पता है।
हम्म हम्म मगर जो कराची के अंदर हुआ उसको आप कैसे देखते हैं? आप तो कराची के रहने वाले हैं।
हम तो ये समझते हैं कि कराची के लोगों को डिसाइड करने देंगे और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि इसके अंदर तो हम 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 समझते हैं कि even Muslim League Noon will do well in Karachi because हमने बड़ा काम किया है कराची में।
मगर पीएसपी और एमक्यूएम पाकिस्तान को मिल जाना चाहिए।
और देखिए देखिए मैं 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 देखिए मुझ, मुझे कोई इस पर कमेंट नहीं है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो मिल जाएं कि ना मिले, ठीक है। पीएसपी अभी तक तो कोई ऐसी पार्टी नहीं है, वो इनके पास एक यूनियन काउंसिल भी नहीं है, उन्होंने कभी इलेक्शन नहीं करे, वो टीवी तक महदूद और वो कुछ मुस्लिम एम क्यू एम के निकले हुए लोग थे। अब ना पीएसपी को भी लॉन्ड्री समझा जा रहा है, एम क्यू एम पाकिस्तान को लॉन्ड्री समझा जा रहा है, ये दोनों दूध हैं, ठीक है। ये उस वक्त जब भत्ते लेते थे, उस वक्त जब ये टीवी स्टेशन को ज़बरदस्ती कहते थे कि अल्ताफ़ हुसैन की तकरीरें चलाओ, तो ये सब एम क्यू एम में उस वक्त होते थे। चलो रॉ का सिर्फ अल्ताफ़ हुसैन को पता है या उसके चार पाँच छः हवारियों को पता होगा, लेकिन बाकी लोगों को तो ये चीज़ें तो पता थी ना कि भत्ते लिए जा रहे हैं, ये चीज़ें तो पता थी ना कि कुर्बानी की खालें जमा कर रहे हैं। तो मेरा नहीं ख्याल है कि कराची के अवाम जो है वो दोनों को इतना वो करेंगे और I don't think and I think कि आप इंशाअल्लाह ताला देखेंगे कि इस, इस बार कराची के जो अवाम है वो सरप्राइज़ देंगे आपको इलेक्शन में।
अच्छा रऊफ सिद्दीकी साहब, आपने मिफ्ताह साहब की बात सुनी,
जी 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 हाँ, देखिए हाँ नहीं उनका वो साहिब राय भी हैं, अपनी राय देने का वो हक रख सकते हैं और तज्ज़िया भी कर सकते हैं और उनके राय और तज्ज़िए का एहतराम करना चाहिए।
आप क्या कहें, आप क्या कहेंगे इसमें?
लेकिन एक बात बिल्कुल ये तय है कि जो कल जो मीडिया टॉक में डीजी रेंजर्स ने बड़ी वजाहत के साथ एक थॉरोली एक जायज़ा जायज़ा पेश किया और जब उन्होंने ये कहा कि इन दोनों को एक साथ मिलाने में कोई दबाव नहीं था जो उन्होंने कहा और पूरी स्टैटिस्टिक्स तो
मगर हमारे तज्जिया निगार जो हैं सर वो तो कुछ और ही कह रहे हैं। ज़िया साहब की बात भी आपने सुन ली।
जी मैं मैं तो वही बात को क्योंकि सियाक व सबाक से हट जाएंगे तो समझ में आपके व्यूअर्स को नहीं आएगा, आपकी समझ में आ जाएगा, मेरी समझ में आ जाएगा।
जी।
तो जब उन्होंने ये बात कही तो मैं एक बात बताऊं कि आपस में बिठाने का ये आठ नौ महीने से मुलाकातों का ये अमल जो रहा, ये एक खुश आइंद बात ये है कि चाहे वो छोटा ग्रुप हो या बड़ा ग्रुप हो, बुनियादी तौर पे स्टेक होल्डर तो एम क्यू एम है ना, जिसके M N A, M P A और एक नुमाइंदगी उसकी सिंध के तमाम शहरी इलाकों के अंदर है, जिसका जो लाखों करोड़ों लो, लोगों का मैंडेट रखती है, तो स्टेक तो एम क्यू एम का है और एम एम क्यू एक बड़े कैनवस के ऊपर है, तो वो ये किसी सूरत में भी अफोर्ड नहीं कर सकती कि उसके अंदर चंद ग्रुप भी अगर बन जाए और वो नुकसान करे तो नुकसान एम क्यू एम का होगा।
जी
ये ये बड़ी खुश आइंद बात थी।
नहीं रऊफ साहब, चूंकि अब बात भी मुझे भी करने दें, अब अब आगे क्या होगा?
तमाम
क्या पीएसपी और एमक्यूएम नहीं होंगे? लोग तो ये जानने की कोशिश करेंगे, सारे लोग ये जानना चाहते हैं आपसे। अब स्टेटस क्या है?
देखिए, उस दिन जो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो जो उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई वो जिस बुनियाद के ऊपर थी कि एक सियासी इत्तेहाद होगा, इसके लिए तो मैं ख़ुद बड़ा वोकल था और ज़िंदगी के तमाम शोबों के इंटेलेक्चुअल हो या ठेले वाला भी हो, वो भी तैयार था कि ये होना चाहिए, एक सियासी इत्तेहाद हो और इंतखाबी इत्तेहाद तक एम ए बी की तरफ चले।
जी, अच्छा, ठीक ठीक ठीक
ये एक अच्छा मौका था जो उस दिन तंज, तल्ख और धुआंधार जुमलों ने ख़राब कर दिया।
ठीक,
लेकिन मैं अभी भी कहता हूँ, एम क्यू एम ने ये कहा है, एम क्यू एम का ऐसे वैसे पार्टी वर्जन ये रहा है कि ये इत्तेहाद के होना चाहिए, इसके लिए दरवाजा ले।
अच्छा ठीक, इत्तेहाद होना चाहिए। शहला रजा साहिबा आपकी जानिब आऊंगी। देखिए ये तो कह रहे हैं कि जी इत्तेहाद होना चाहिए, मगर कौन करेगा, कैसे करेगा ये इत्तेहाद? अगर ये नेचुरली हो जाए तो बड़ा अच्छा है, मगर जिस तरह ज़िया साहब कह रहे हैं माजी में कुछ और ही होता रहा है, आप इसको कैसे देखती हैं? आप भी कराची में बैठी हुई हैं।
देखिए, मेरे सामने तो वो स्टेटमेंट्स आ जाते हैं। मैं किसी पार्टी का मर्जर, अलायंस, ये मेरा मसला, ये पार्टीज को खुद डिसाइड करना है कि उन्हें किन के साथ चलना है, किन के साथ नहीं। लेकिन आपको सरप्राइज नहीं हुआ कि रात को मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि हम दफन कर देंगे, और सुबह महफूज यार खान ने फातिहा के वक्त मुझसे कहा कि मैडम हमारी पार्टी को धमकियां दी जा रही हैं कि हम दफन कर देंगे, अल्लाह उन्हें दफन कर रही है, दुआ कीजिए।
हम्म हम्म हम्म
तो मैंने कहा देखिए ये फातिहा का टाइम है, आप लोग के बाहर के मामलात हैं और ये इसके साथ साथ फारूक सत्तार साहब जो हैं उनके ये बयानात तवातिर से आते रहे कि जिन लोगों पे एफ I Rs होती हैं उनको गिरफ्तार किया जाता है, फिर वो छूट जाते हैं और पी एस पी में शामिल हो जाते हैं।
हम्म
यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि अब अगर मेरा कोई M N A M P A शामिल हुआ तो हम सब रिजाइन कर देंगे। डिप्टी मेयर पे जाने के उन पे केसेस थे इसलिए चले गए।
तो लिहाजा ये यकदम हो गया मामला, एकदम हो गया।
इसके अलावा मुस्तफ़ा कमाल ने, एक मिनट
जी
नहीं।
एक मिनट, उसके बाद मुस्तफ़ा कमाल ने ये कहा कि हमारे पांच लोग इन्होंने मार दिए। अगर आपके पांच लोग जिन्होंने मार दिए आप उनसे फिर मिलने जा रहे हैं तो फिर आप किस बात पे अलग हैं? और ये रात को इतनी संगीन बातों के मिल गए और सुबह को मिल गए और फिर हट गए, तो उसके बाद ने तो कहा कि भाई हमें वहां पे मिलाया गया था, लेकिन फैसल सब्जवारी ने फिर एक बात कर दी और उन्होंने कहा कि पीएसपी के नब्बे फीसद कारकुन हमारे राब्ते में, लेकिन वो अभी जब्र में है।
हम्म ठीक।
तो भाई जाबिर कौन है जिसने उन्हें वहां बिठाया रखा है?
नहीं, ये अब एक बहुत अहम सवाल आपने पूछा है शैला रजा साहिबा, मुझे एक वक्फा लेना है कि जाबिर कौन है, मगर नाजरीन इलेक्शंस की तरफ हम बड़े अनहोनी किस्म के और अनहोली किस्म के अलायंसेस भी देखेंगे।
मैं ये पूछना चाह रही हूँ। और मुस्तफ़ा।
हमने देखा है कि तमाम जो रिलीजियस पार्टीज़ हैं वो भी इकट्ठी हो गई हैं और एमएमए की रिवाइवल की बात हो रही है, इस पर भी हम बात करेंगे एक वक्फे के बाद। Welcome back नाजरीन। जिस तरह इलेक्शन करीब आते जाते हैं उस तरह नए अलायंसेस जो हैं वो सामने आ रहे हैं। अब एक और अलायंस भी जो है वो उभर के सामने आ रही है। अखोड़ा खटक में इस बार उसका जो वजूद है वो नज़र आ रहा है। एमएमए मजलिस से जो एमएमए रिलीजियस एक अलायंस है वो शायद एक रूप ले, एक ढंग ले, मगर वो आ सकेगी सामने कि नहीं आ सकेगी। मिफ्ताह साहब, इस अलायंस को बनाने के लिए एक आमिर हैं, आप जानते होंगे उनको, बल्कि आपकी पार्टी के बड़े करीब थे, मियाँ साहब के भी बहुत करीब थे और हकीमुल्ला में मुज़ाकरात चल रहे थे मियाँ नवाज शरीफ साहब की हुकूमत के, तो वो जो थे वो मिडलमैन थे। अब वो गए हैं अखोड़ा खटक समीउल हक की और जमात इस्लामी की और बाकी लोगों की एक मुलाकात कराने। तो क्या ये हुकूमत उनको भेज रही है या उनका अपना ज़ाती फ़र्द है?
हुकूमत तो बिल्कुल किसी को नहीं भेज रही है, तो मैं आपको एब्सोल्युटली कह सकता हूँ।
अच्छा,
और अनलाइक जैसे कि पीएसपी और एमक्यूएम के जो अलायंस हुए जिसके अंदर के पीटीआई के लोग भी उस कमरे में मौजूद थे, और अब ये बात तय आ गई है, खुल के इमरान खान साहब ने खुद कहा है कि कराची के लीडर, लोकल लीडर वहाँ पे मौजूद थे। इसमें तो मुझे नहीं पता कि कोई भी इन्वॉल्व है। ये मुत्तहिदा मजलिस अमल पहले भी थी, आपको याद है एम एम ए मुशर्रफ साहब के ज़माने में, आ, और समीउल हक साहब ताल्लुक़ है पीटीआई से, जमात इस्लामी तो उनकी कोलिशन पार्टनर है, तो maybe it's a natural alliance, I don't know, हो सकता है।
बिल्कुल थी। आप समझते हैं नेचुरल अलायंस है, मगर परवेज खटक साहब भी गए हैं अखोड़ा खटक उसी दिन। ज़िया साहब, एमएमए तो बहुत पुरानी एक अलायंस होती थी, मगर अब देखें बिगड़ चुके हैं, जमात इस्लामी, जे यू आई एफ इकट्ठे हो सकते हैं? ये तो they were at each other's throat.
मुनीज़े, मैं इसको किसी और तरीके से देख रहा हूँ।
बताइए।
इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट पैनिक में है। जैसे मैं भी समझता था, मेरे ख्याल से बहुत से लोग इस मुल्क में समझते ये थे कि नवाज शरीफ डिस्क्वालीफाई हो जाएं उसके बाद पी एम एल एन जो है ना वो टूट जाएगी। लेकिन अगेंस्ट this, यानी सारों का असेसमेंट ये था, the party is intact even today, as of today it's intact. Establishment को ये इससे पैनिक हुई है।
तो एक धक्का और दो,
वो चाह रहे हैं कराची में किसी तरीके से फ़ौरन एम क्यू एम को रिवाइव किया जाए किसी तरीके से भी, और उसमें यानी इतना ओपनली इन्होंने किया ये काम कि बदनाम हो गए। और दूसरी तरफ M M A, M M A is a totally unnatural alliance.
मगर कराची में वो किसको धक्का देना चाह रहे हैं if we go by that?
नहीं नहीं, वो कराची में मैंने जो कहा ना कि एम क्यू एम जो है ना उसके बगैर वो हुकूमत नहीं कर सकते। अच्छा, ये दो दोनों जो हैं हमारे मुस्तफ़ा कम, मुस्तफ़ा कमाल और डॉक्टर सत्तार, ये दोनों लीडर्स नहीं हैं, ये ये सेकंड फीडल थर्ड फीडल हैं। ये कहीं वहाँ के वोट को मोबिलाइज नहीं, लीडर तो अल्ताफ़ हुसैन है, आज भी उसकी उसका वोट है कराची में। तो इनको एस्टैब्लिशमेंट को फिर अल्ताफ़ हुसैन के पास जाना पड़ेगा to to regain Karachi, to get back Karachi. वरना अगर ये नहीं करेंगे इलेक्शन से पहले तो या तो ये पीपल्स पार्टी है या पी टी आई को मिलेगा या एम एम एल एन को मिलेगा।
मगर आप देख रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट शायद चाहती है कि अलायंस हो एमएमए का।
जी हाँ, जी हाँ,
अच्छा शहला रजा साहिबा, आप तो जानती हैं बड़ी अच्छी तरह मेजर आमिर को, आपको याद होगा कि ये पुराने एक तरीके से लोग इनको कहते हैं साजिशी हैं, इनके ऊपर इल्ज़ाम लगा था कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की हुकूमत को गिराने के लिए लादेन साहब से पैसे लिए गए थे,
नो कॉन्फिडेंस मोशन में
जी जी, और उसमें हमीद गुल साहब का भी बहुत बड़ा किरदार
में भी काम किया था, तो आ,
ये उसके दोनों चमचे।
था। उन्होंने एक्सेप्ट भी किया कि हम जो हैं वो बे बेनज़ीर भुट्टो को एंटाई पाकिस्तान समझते थे और हमने इसलिए ये सब कुछ किया। ये वो हकीकतें हैं जिनको अल्लाह ताला ने मरने से पहले,
मगर अब इनको रिटायर हुए बहुत देर हो गई शैला साहिबा, ये भी तो देखिए ना, वो रिटायर हुए हुए बहुत देर हो गई।
अब मैं
बार बार इस्टेब्लिशमेंट कहती है कि जी हम मेडल नहीं करना चाह रहे सियासी मामलात के अंदर, हम तो ऑलरेडी हमारी काफ़ी जो हालात हैं वो ख़राब हैं, इसलिए because western border भी हॉट है, ईस्टर्न बॉर्डर भी हॉट है।
देखिए वो कह रहे हैं तो सही कह रहे होंगे, लेकिन कराची का जो तजर्बा है वो ये है कि ज़ियाउल हक को बहुत ज़रूरत थी कि पीपल्स पार्टी का जो एक इम्पैक्ट है उसको तोड़े, तो उसने बड़ी कोशिशें की पूरी पार्टीज़ मिलाने की, लेकिन एमआरडी बनी, सब कुछ हुआ। तो उसके बाद उसने अल्ताफ़ हुसैन की शख्सियत को चुना और फिर ज़बान की बुनियाद पे ये किया गया। अच्छा, फिर उसके बाद ज़ियाउल हक के ज़माने में एक दफ़ा ज़बान की बुनियाद हो या मज़हब की बुनियाद हो तो आपको पता है लोग ये दाग बेले उसी की बोई हुई है ज़िया की फ़िरक़े के नाम पे बनाना और ये सब करना। आज जो है गैर जमाती इलेक्शन से लेकर आपको याद होगा कि जब ज़िया ने पहले बल्दियाती कराए तो कराची के साथ ये हुआ कि पीपल्स पार्टी के छह जीते हुए लोग, एक मिनट, हाँ छह जीते हुए लोगों को नजर बंद करके कैंडिडेट दे दिया गया।
मगर मगर शहला रजा साहिबा, चूंकि वक्त की किल्लत होती है, मैं एमएमए के हवाले से आपसे पूछना चाह रही हूँ।
फिर जब ताज हैदर का वक्त आया कि वो मेयर बनते तो जो मशरक मगरिब पार्टी थी उनको एकदम से ज्वाइन करके ताज हैदर के हाथ से ले ली गई। तो ये एक बड़ा मसला रहा है कराची के मैंडेट के ऊपर। और अब देखते हैं कि आगे कराची अपना क्या फैसला करते हैं, क्योंकि बहरहाल अल्लाह ये ज़रूर दिन लाएगा कि ठप्पेबाज अब काम नहीं कर सकेंगे।
जी रऊफ सिद्दीकी साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
देख, मैं इसलिए कहना चाह रहा हूँ कि मैं थोड़ा सा पस मंज़र चंद जुमलों में बात को मुकम्मल कर देता हूँ। मिसाल के तौर पे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई थी पिंडी में, और उसके रद्द-अमल में कराची में कत्लो गारतगरी, पूरे सिंध के शहरी इलाकों में दुकानें लूट ली गई, एक कत्लो गारतगरी हुई और वहाँ पे आज़ादी के नारे लगे। उस वक्त आसिफ जरदारी साहब ने एक बड़ा खुशकुन नारा लगाया, पाकिस्तान खप्पे का, और वो एक अच्छा नारा था।
खप्पे जी,
और उसके इनाम में फिर ये हुआ कि आसिफ जरदारी साहब, जिनको इंटायर इस्टेब्लिशमेंट किसी सूरत में एक्सेप्ट नहीं करती थी, उन्हें प्रेसिडेंट की हैसियत से कबूल किया गया, पीपल्स पार्टी को हुकूमत दी गई, वज़ीर
भाई लीडर ने तो नहीं लगाया ना, कुछ वर्कर ने होगा।
नहीं ज़रा बात मुकम्मल कर लूँ मैं शायद। तो मतलब उसके इनाम उसमें सुने तो सुने तो बात मुकम्मल कर लूँ।
वर्कर के अपने तासुरात होते हैं। लेकिन मैं एक बात कहूंगी कि हमारे लिए ये इतना बड़ा सदमा था कि मैं ये समझती हूँ कि ये साजिश थी कि मैं मरवाऊंगा और बाकी तुम लोग पूरा शहर जला देना।
जी जी बिल्कुल सही सही। जरा
हमें तो होश ही नहीं था। जिसके यहाँ लाश हो वो वो
नहीं नहीं मैं, मैं देखिए मैं
अच्छा
पेट्रोल ढूंढेगा, वो टायर ढूंढेगा, वो माचिस ढूंढेगा,
मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूँ,
अच्छा अच्छा, चले
हमें तो होश ही नहीं था।
मैं अपनी बात मुकम्मल
और उन्होंने
शहला साहिबा, वो रऊफ
कर लूँ।
नारे लगाए,
देखिए
सिद्दीकी साहब अपना अपनी बात मुकम्मल कर लें, अपनी बात मुकम्मल कर
अल्लाह का शुक्र है वो लीडरशिप नहीं थी।
देखिए देखिए उसमें ये हुआ, मैं कह रहा हूँ कि बहुत अच्छा पार्ट प्ले किया था जरदारी साहब ने, लेकिन 22 अगस्त को जब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नारा लगाया तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में सिर्फ फारूक सत्तार नहीं, इंटायर कौम ने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया।
लें जी।
तो हमें भी प्रेसिडेंट बना दें, हमें भी प्राइम मिनिस्टर बना दें, क्योंकि उस इनाम में, लेकिन हमें मुकदमे बना
दो दिन बाद, दो दिन बाद
नहीं मगर अच्छा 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 रऊफ साहब, अब देखें ज़िया साहब, हालात ये हो गए हैं कि बनाने वालों को कहा जा रहा है कि हमें
हमें मुकदमे बनाए गए, हमें हम पर मुकदमे बनाए गए, जेल में डाला गया, जेल में डाला गया और आज तक मुकदमे
कि बना दें, हमें बना दें।
बना दें, तो फिर कैसे
उनको भी तो
इसका इनको पता है कि
जाना है
नहीं,
कौन बनाता है कौन बिगाड़ता है।
जी।
हम तो पाकिस्तान
पाकिस्तान
हाँ नहीं तो
के
के खिलाफ नारा
बिल्कुल मैं मैं
बानी हैं, पाकिस्तान बना के
लगाया गया और
देखिए
बैठे हैं, जब से पाकिस्तान की हिफाजत करके बैठे हैं।
पाकिस्तान के खिलाफ नारा लगाया गया और गुलाम वर्कर जो थे, वो गुलाम सेकंड लीडरशिप जो थी वो मीडिया चैनल्स जलाने चल दी। दो दिन बाद ख्याल आया पाकिस्तान
खैर खैर
हाँ तो लेकिन ले, ले, लेकिन आप मुझे बताइए,
जिंदाबाद। कुछ लोगों ने जब पाकिस्तान जिंदाबाद लिख दिया तो उन्होंने सॉरी किया बाबर गौरी ने, कुछ लोगों ने
जी नहीं,
देखिए, लेकिन आ, आप
सॉरी किया।
हमने हिस्ट्री देखी शैला साहिबा, रऊफ सिद्दीकी साहब, हमें हिस्ट्री का पता है, हम देखते रहे हैं 24 चैनल्स इसके ऊपर।
मुझे बताइए कि। 27 दिसंबर का जो कत्लेआम हुआ।
जी आप कुछ कहना चाह रहे थे?
हम तो ये कह रहे, मैं तो इतनी सी
जी 27
जी जी,
बात कह रहा था कि मुस्लिम लीग ने तो पाकिस्तान बनाया है और हम तो कभी भी मतलब किसी और नारे को नहीं लगाया, और हम हम तो इलेक्शन जीत के आए थे और सुप्रीम कोर्ट ने हमारे लीडर को अकामे पे हटा दिया। हम तो एक करोड़ चालीस लाख के आए थे, more than all the other parties, और हमको पांच सुप्रीम कोर्ट के जज
मगर वो सुप्रीम
कोई बात नहीं, आपने
साहब ने अकामे
कोर्ट ने हटाया ना,
दो दफा हुकूमतें गिराई,
पे हटा, नहीं बिल्कुल
आ,
वो सुप्रीम कोर्ट ने
मैं
आ, आप
हटाया, तो अब तो
सुप्रीम कोर्ट का ही कह रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट ने अकामे
कोई बात नहीं,
केस चल रहा है ना,
अकामे अकामे
आपने दो दफा मेजर
अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में केस चल
अकामे पे हटा
आमिर वगैरह के
रहा है।
दिया और, और शैला आप शुक्रिया, तो अकामे पे हमको हटा दिया।
साथ मिलकर हुकूमतें गिराई।
आप देखते हैं कि बाकी जो
दे तो रही हूँ, हिस्ट्री सही करती जा रही हूँ बस।
शैला आप शुक्रिया, आपने वक्त पे सही कर लीजिएगा ना।
शैला साहिबा, आपके खिलाफ अदम एतमाद की जो तहरीक सुना है चलने लगी है सिंध असेंबली के अंदर, इधर ही ना चल जाए इस प्रोग्राम में।
जी नहीं नहीं वो तो वो
हाँ, रऊफ भाई से पूछे, सिर्फ एक अकेली खातून अपने तौर पर शोर मचा रही है, कोई ऑपोजिशन उसके साथ नहीं है, वो बाहर
या फिर ये सो
नहीं मैं तो
जाके करती करती हैं।
चलो लेट हो
अच्छा रऊफ साहब, आप हैं उनके साथ, ये बता दीजिए सिर्फ, अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन आता है
नहीं नहीं मैं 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 नहीं नहीं मैं, मैं शहला रज़ा उनकी जो पर्सनैलिटी है बस गुस्से में हो जाती है कि सब लोग तंग भी करते हैं, लेकिन बहरहाल मैं तो इनके खिलाफ वोट नहीं दूंगा।
आप इनके खिलाफ वोट नहीं देंगे। अच्छा, मैं अगर अपना, मैं आपकी तरफ अगर वापस आऊँ इफ्ता साहब, देखिए बात असल में ये है कि जहाँ तक इसकी बात होती है जी लॉ एंड ऑर्डर की, हमने देखा है जिस तरह हमने अपना प्रोग्राम शुरू किया बलूचिस्तान के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के कुछ इलाकों के अंदर, कराची के अंदर, पंजाब के काफ़ी ज़्यादा इलाकों के अंदर पुलिस अब कंट्रोल में नहीं है, और Jis Ki Lathi Us Ki Bhains.
शहला रज़ा की।
फिर आप लोग सियासतदान क्यों रोते हैं?
जब हम आए जब हम जब हम 2013 में आए थे सितंबर के अंदर, मियाँ साहब जब कराची गए तो कोई हमारे पास चारा नहीं था माँ सिवा इसके के रेंजर्स को लेके आए, क्योंकि पुलिस जो थी वो बेसिकली बहुत पॉलिटिकली कंट्रोल्ड थी।
<laughs> आप खुद स्पेस देते हैं
एम क्यू एम तो पुराना एक भत्ता करती थी, लेकिन सच्ची बात है कि उस वक्त एम क्यू एम से इतना मसला नहीं था बिजनेसमैनों को, जो पीपल्स पार्टी की स्पॉन्सर्ड अमन कमेटी जो भत्ते लेती थी और अगवा बराए तावान कर रखा था जो उन्होंने नहीं, तो उस उस वक्त ये तो ये तो खुद अब मैं मुझे याद है कि उस मीटिंग में जहाँ मैं बैठा हुआ था, जहाँ पे चीफ मिनिस्टर पीपल्स पार्टी के और उस वक्त एम क्यू एम के साथ ही थे इनके गवर्नर, तो बिजनेसमैन कहते थे कि मियाँ साहब ये जो इर्द गिर्द आपके बैठे हैं सीधे और उल्टे हाथ पे, ये लोग गिल्टी हैं।
तो पुलिस को आप ज्यादा एम्पावर कर देते।
तो उस वक्त तो कोई चारा नहीं था, और अल्लाह का शुक्र है कि रेंजर्स ने कराची में पीस ले, जो कराची में रहने वाले मुझ जैसे हैं जिसका बच्चा स्कूल जाए और अगर आधा घंटा देर से आ जाए और जान निकल जाए तो हम बड़े खुश हैं कि ये पीस आ गया कराची में।
नहीं, इसमें कोई शक नहीं, हर कोई अमन चाहता है, मगर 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 सवाल ये है ज़िया साहब, जितनी political solution तो चाहिए, मगर जितने भी एक्सपर्ट्स हैं, जितने भी पुराने आईजीज हैं, चाहे वो सलीम वाहिदी साहब हो, चाहे वो तारिक साहब हो, ये कहते हैं वही पैसे पुलिस के अंदर डालते, आप वही इख्तियारात पुलिस को देते, बजाय कि आप इसको आउटसोर्स कर देते, जिसके नतीजे में आपने एक तो मुसीबत भी डाल दी फौज के ऊपर कि वो उधर भी इंगेज इधर भी इंगेज।
मगर इवेंचुअली पॉलिटिकल सोल्यूशन इसका चाहिए, ऑफ कोर्स of course of course.
देखें मनीज़े, जो बलूचिस्तान में हो रहा है, जो कुछ भी केपी में हो रहा है या फाटा में हो रहा है, जो कुछ भी कराची में हो रहा है, उसके असल जो गिल्टी जो ग्रुप हो सकता है वो है इस्टेब्लिशमेंट। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने ऐसी ऐसी हरकतें की हैं, ये नॉन स्टेट एक्टर्स किसने पैदा किए, ये फर्स्ट अफगान वार किसने जंग लड़ी और क्यों लड़ी, और उसके बाद क्या किया, तो ये सारे प्रॉब्लम जो है ना उन्होंने, तो सिविलियन गवर्नमेंट का इसमें कोई हाथ नहीं है, तो सिविलियन गवर्नमेंट उसको कंट्रोल कैसे करेगी, यही करेंगे ना। तो इनको आप जो कह रहे हैं
देखिए
और वो
कि ये सिविलियन गवर्नमेंट क्यों नहीं करती है कुछ, उनके पास कैपेसिटी बिल्डिंग बिल्डअप होने नहीं।
मगर क्या इतनी सी बात है रऊफ सिद्दीकी साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं कि कैपेसिटी बिल्डअप ही नहीं होने दी कि ये खुद इतने कमजोर हैं?
जी नहीं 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 देखिए बात यह है कि आज एक अच्छी बात कहने से माजी तो नहीं धुल सकता, इसलिए कह कि अपने हाल को अच्छा रखो ताकि माजी शर्मिंदा ना करे। आप ये तो आज अदालत का मामला है, जितने भी अदवार आए कराची में, सिंध के शहरी इलाकों को, तो हमेशा ये गिला रहा कि जब भी मुस्लिम लीग इख्तिदार में आई उसने आकर ए, सारा तितर बितर किया और जब ज़रूरत पड़ी तो हमसे वोट लेने भी आए। भाई बात सारी ये है कि एक मेरी नवाज शरीफ साहब से मुलाकात, डेलीगेशन गया था सेनेट के इलेक्शन में, और मैंने बड़ी तफसील से उनको बताया कि देखिए मतलब आप हमें दुश्मन समझते हैं, आप मुखालिफ समझते हैं, दोस्त समझते हैं, इसको एक डिसाइड कीजिए। और यह है कि आप लोगों की भलाई के लिए काम करेंगे, लोग आपको अच्छा अच्छा कहेंगे। परवेज़ मुशर्रफ साहब को अगर कराची और सिंध के शहरी इलाकों के अवाम अच्छा समझते हैं तो उसकी वजह ये थी कि उन्होंने फोकस करके जो भी आ, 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 काम थे वो हमसे लिए।
हम्म
यही बात मैंने आसिफ जरदारी साहब को जब प्रेसिडेंट थे और मेरी एक मीटिंग में थे, मैंने उनसे कहा था कि देखिए एम क्यू एम के ये लोग आपके पास मौजूद हैं, इनसे काम लीजिए, पूरे सिंध का क्रेडिट आपको मिलेगा।
अच्छा,
लेकिन मैं एक बात दबाव के ऊपर एक बात और वजाहत कर दूं जो अभी मुफ्ता साहब ने कही। देखिए डॉक्टर फारूक सत्तार जो थे वो बुनियादी तौर पे असल बात जानते हैं कि क्या दबाव था क्या न दबाव था। उन्होंने ख़त भी लिखा, प्राइम मिनिस्टर को भी लिखा, आर्मी चीफ को भी लिखा कि एक चैप्टर सीग़ा राज में जितनी बातें उन्होंने हमको बताई उसकी बुनियाद पर मैं आपको एक बात कर रहा हूँ।
ठीक, अच्छा अच्छा रऊफ साहब, अब मुझे इधर करने दें। मिफ्ताह साहब, बहुत बार मुझे भी मालूम है फारूक सत्तार साहब मियां नवाज शरीफ साहब के पास खुद आए, पार्लियामेंट के अंदर उनको कॉस्ट किया गया। जब आप कहते हैं कि जी पॉलिटिकल सोल्यूशन, तो जो मेजॉरिटी की पार्टी होती है उसने ही पॉलिटिकल सोल्यूशन निकालना होता है जो इक्तदार में होते हैं।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली, इसलिए हमने नहीं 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 देखिए देखिए नहीं नहीं हमने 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 देखें, जब हम उस वक्त आए थे सितंबर में, मई के अंदर इलेक्शन जीत के, जून में जब मियाँ साहब आए थे प्राइम मिनिस्टर, तो कराची के अंदर क्या हाल था।
You failed and therefore you push them out into the cold, ये एक क्रिटिसिज्म है।
आप कराची में मतलब आप बिजनेसमैन से या आम लोगों से बात करें, मतलब हर, हर दूसरे तीसरे, ठीक है,
नहीं, वो बात तो गुजर।
गई।
वो करना उस वक्त ज़रूरी था।
इनकी ग्रीवेंसेस कमेटी आपने बनाई, उससे आप कभी मिले नहीं।
नहीं नहीं, उसके बाद देखें, हमने कराची के अंदर पीपल्स पार्टी ने कंप्लीट नेग्लिजेंस दिखाई है, कोई निगलेक्ट करते हैं कराची को।
हाँ।
एक इन्होंने ट्रांसपोर्ट की स्कीम नहीं करी, हमने ग्रीन लाइन बनाई है, हमने ग्रीन लाइन बनाई है हमारे पैसों से, के फोर के अंदर
यही बोलते रहेंगे।
नहीं सर, मैं पॉलिटिकल सोल्यूशन की बात कर रही हूँ, political solution
हमने पैसे बढ़ा के दिए, ठीक है। political solution, political solution तो देखें मैडम, इलेक्शन से आएगा, अगला इलेक्शन होगा, उसके और आगे बढ़ेंगे, उसके बाद इलेक्शन होगा। पॉलिटिकल सोल्यूशन मियाँ नवाज शरीफ या पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो है वो कराची में इंपोज नहीं करेगी, कराची के लोग डिसाइड करेंगे, कर, बिल्कुल कराची के लोग डिसाइड करेंगे कि कौन होगा।
ग्रीवेंसेस को तो एड्रेस कर सकते थे।
अब कराची के लोग और सिंध के लोग अगर पीपल्स पार्टी को इंचार्ज दे रहे हैं तो फिर उसके बाद you know मतलब जो गवर्नेंस मिस गवर्नेंस होगी तो वो तो होगी। अगर आप एम क्यू एम को वापस वो करेंगे तो फिर वही you know cable TV वालों
नहीं, वो तो वो जिसको वोट करेंगे जाहिर है वो अपना बेहतर समझते होंगे ना।
ठीक है। लेकिन अब इंशाअल्लाह ताला इंशाअल्लाह
मैं मैं इस पर एक बात
जी
ताला फ्री फेयर इलेक्शन में देखें, अल्लाह ने चाहा तो दूसरी पार्टियों को भी जगह मिलेगी।
देखिए।
जी, शैला रजा साहिबा आप कुछ कहना चाह रही हैं?
मैं ये कहना चाह रही हूँ कि मिफ्ताह भाई अच्छे अच्छे ख्वाब देखते हैं, लेकिन करंट सिचुएशन ये है कि ये हमारी जितनी भी बुराई कर दें, इनके जो जीते हुए लोग थे इन्होंने इनकी सीटें दोबारा से इलेक्शन लड़के पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया। और बात यह है कि इस वक्त तमाम जो लोग हैं उनके पास सब चॉइस है कि वो देखें कि कौन किधर खड़ा है और कैसे इलेक्शन होगा। और असल बात जो है वो ये होनी चाहिए पॉलिटिकल पार्टीज़ की कि वो सारा जोर इस पे लगा दें कि कोई ठप्पे ना मार सके, कोई जो है वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर का फ़ोटो बदल के उसे घर ना भेज दे असल वाले को, और पोलिंग एजेंट्स को कराची में जो एक रिवायत थी थप्पड़ मार के बाहर निकाल दिया जाता था, ये सब ना हो बस।
अच्छा ठीक है, रिगिंग नहीं होनी चाहिए। मेरा बिल्कुल कुछ ही कुछ ही सेकंड रह गए, से जाने की कोशिश करूंगी कि आगे बढ़ते हुए जहां इतनी स्पेस सियासतदानों ने दे दी है और आप कहते हैं कि इनकी वजह से नहीं हुई, अब ये रिक्लेम कैसे करेंगे इस स्पेस को?
नहीं, जब तक पाकिस्तान का एस्टैब्लिशमेंट विलिंगली ये सारी चीज़ें हैंड ओवर ना करे सिविलियन, कुछ नहीं हो सकता। They have to do it on their own. अगर जब तक ये कब्जा करके रखेंगे ना, foreign policy, foreign policy, economic policy, social policy, हर पॉलिसी पे, और लॉ एंड ऑर्डर तो इन्होंने टेक ओवर कर लिया है ना।
वो तो कह रहे हैं कि हम इनको देते हैं ये खुद आ जाते हैं,
बलूचिस्तान में क्या किया इन्होंने? ये बलूचिस्तान में काम कर रहे हैं, ये एस्टैब्लिशमेंट ही काम कर रही है ना। वहाँ तो कोई पुलिस और एफ सी वगैरह, एफ सी भी इनके इनके कंट्रोल में, इनके कंट्रोल में।
वहां पे लॉ एंड ऑर्डर क्यों नहीं ठीक हुआ?
और हर रोज क्वेटा में कुछ ना कुछ हो जाता है। भाई इनसे पूछे ना, ये तुम ये कर क्या रहे हैं?
ठीक, तो बहुत बहुत शुक्रिया ज़िया साहब, मिफ्ताह इस्माइल साहब, शैला रजा साहब, सिद्दीकी साहब। तो नाजरीन, आखिर में सिर्फ इतना ही कहना ज़रूरी है कि इलेक्शंस एक तरफ, अब सियासी पार्टीज़ को मामला अपने हाथ में ही ले लेने चाहिए और अगला इलेक्शन तभी अच्छा होगा जब सियासी हलचल जो है वो ख़त्म होगी और सियासतदान अपने आप को सियासतदान समझ के इस इलेक्शन के अंदर आएंगे और अपनी अथॉरिटी को ख़ुद मानेंगे। खुदा हाफिज़।